आपने देखा होगा कि हमारे दैनिक उपयोग में आने वाले पदार्थों में कुछ ऐसे पदार्थ मिश्रित हो जाते हैं जो अवांछनीय होते हैं, जैसे गेहूँ में कंकड़ पत्थर का मिला होना, पानी में मिट्टी का मिल जाना और तेल में जल का उपस्थित होना इत्यादि। जैसा कि हम सब जानते हैं कि मिश्रण कई बार उपयोगी होता है और कई बार अनुपयोगी, इसीलिए मिश्रण से अवांछनीय घटकों को पृथक किया जाता है। आज हम ये प्रयोग करके देखते हैं कि दो अमिश्रणीय द्रवों के मिश्रण को पृथक्करण की प्रक्रिया द्वारा कैसे अलग किया जाता है। इसके लिए हमें आवश्यक सामग्री चाहिए। एक पृथककारी कीप 250 मिलीलीटर, दो बड़े बीकर 250 मिलीलीटर और तेल और जल का मिश्रण जो हमने पहले से ही तैयार करके रखा हुआ है। दो अमिश्रणीय द्रवों का पृथक्करण पृथककारी कीप के द्वारा उनके घनत्वों के अंतर पर निर्भर करता है। कम घनत्व वाला द्रव्य अधिक घनत्व वाले द्रव के ऊपर तैरता है। आइए अब हम अपने प्रयोग को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पृथककारी कीप में तेल और जल के मिश्रण को डाल देते हैं। यह मिश्रण जो हमने पहले से ही तैयार करके रखा हुआ है, इस तेल और जल के मिश्रण को हम पृथककारी कीप में फनल की सहायता से डाल देते हैं। ध्यान रहे कि पृथककारी कीप स्टैंड के साथ लंबित तथा स्थिर रूप से क्लैंप किया जाना चाहिए। अब इस मिश्रण को कुछ समय के लिए हम स्थिर रख देते हैं। कुछ समय के पश्चात आप देख सकते हैं कि हमें ऊपर तेल की परत दिख रही है और नीचे हमें पानी की परत दिखाई दे रही है। दोनों परतें अलग-अलग दिखाई दे रही हैं क्योंकि दोनों द्रव्य आपस में अमिश्रणीय हैं। अब हम जल की परत को एक बीकर में एकत्रित कर लेते हैं। पृथककारी कीप का डॉट हटा देते हैं और स्टॉपकॉक को खोलते हुए हम जल की परत को इस बीकर में एकत्रित कर लेते हैं।
इस प्रकार हमने जल को एक बीकर में एकत्रित कर लिया। ठीक इसी प्रकार हम तेल की परत को भी एक बीकर में एकत्रित कर लेते हैं। इसके लिए हम पृथक्कारी कीप का डॉट हटा देते हैं और इस तेल की परत को भी हम बीकर में स्टॉपकॉक खोलते हुए एकत्रित कर लेते हैं। अब हम पृथक्कारी कीप का डॉट पृथक्कारी कीप में लगा देते हैं और इस प्रकार हमने तेल को भी एक बीकर में एकत्रित कर लिया। कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि दोनों परतों के बीच में कुछ मिश्रण बचा रह जाए। यदि ऐसा हो तो हमें मिश्रण के उस भाग को फेंक देना चाहिए। इस प्रकार हमने मिश्रण के दोनों घटकों को पृथक्कारी कीप की सहायता से अलग कर लिया। अतः हम कह सकते हैं कि दो अमिश्रणीय द्रवों के मिश्रण को पृथक्करण की प्रक्रिया द्वारा अलग किया जा सकता है।